खब्रादी शुरुआत आज दी आहम खब्रादे नाल पंजाब विदान सबा चोना दोजार बाई दे लई कांगर्स पार्टी ने आखिर कार उमीद वारा दी पहली लिस्ट चारी कर दिती है कांगर्स ने 117 विदान सबा सीटा दे विच्चों 86 उमीद वारा दे नामाद आयलान कर दिता है सिद्धु मुसे वाला चिस्ती सीट लू लेके काफी सस्पेंस बढ़े होया सी वो हुनमान सा तो ही चोन लड़ंगे ते अपनी किसमत अजमौन गे बठिंडा शेरी तो मनपृत सिंग बादल पुचो मंडी तो प्रीतम सिंग कोट पाई गिदर बाहा तो अमरिंदर सिंग राजा वडिंग ते मलेर कोटला तो रजिया सुल्ताना कांग्रिस पार्टी दे उमीदबार होंगे इस तो इलावा जिकर गालकरिये पंजाब दे साबका सी एम चरंजित सिंग चन्नी दी चन्नी हुन चमकौर साहिब तो चोन लड़नगे नवजोट सिंग सिंग सिद्धू अमरिस सर फूट भी तो ते विजेंदर सिंगला संहरूर तो चोन लड़नगे आमादमी पार्टी दे से इंचार्च रागव चड़ा दे वलों चण्डिगर दे विच एक प्रेस कांफरेंस कीती गई प्रेस कॉंफरेंस दे दौरान उना ने recent Commission पंजाब ती स्वाव चुके ने रागव चडवा नी कहा कि छोण कमिशन पंजाब दे विच एक नमी स्यासी पार्टी दी रिजिस्ट्रेशन दी सहूलत दे लई नियमा दिविच बदला कर रहे हैं और ना केहा कि चोन कमिशन सारे नियमा नू चिक्के टांके मोची नू स्यासी पार्टी दे वजों रिजिस्टर्ट करना चोंदा है। इलेक्शन कमिशन ओफ इंडिया अपने डिफाइंड रूल्स और कानूनों में संचोधन करके बदलाव करके एक नए ग्रुप को पुलिटिकल पार्टी में रिजिस्टर करवाना चाह रहा है और सारे कानूनों को सारे रूल्स को ताक पे रखके इलेक्शन कमिशन ओफ इंडिया हर सूरत में इस ग्रुप को इस मोर्चे को एक पुलिटिकल पार्टी के तौर पे रिजिस्टर करके इन्हें इलेक्शन सिंबल अलोट करना चाह रहा है। कि अनॉंस्मेंट होने के बाद, इलेक्शन की अनॉंस्मेंट होने के बाद, यानि कि चोण जापता लगने के बाद, बीच चुनाब में इस पुलिटिकल पार्टी को रिजिस्टर किया जा रहा है। और इलेक्शन कमिशन का डिफाइंट कानून है कि कि किसी भी पुलिटिकल पार्टी को रिजिस्टर करने से पहले 30 दिन का, 30 डेस का नोटिस पीरिट देना होता है, कानून में लिखाया। यानि कि अगर मैं एक जन्वरी को अपनी अप्लिकेशन दाखिल करता हूँ, तो एक जन्वरी से लेकर 30 जन्वरी तक, 30 जन्वरी तक, 30 दिन की समय सीमा होती है, जिसमें लोगों से अबजेक्शन इन्वाइट किये जाते हैं, एक नोटिस पीरिट दिया जाता है। इलेक्शन कमिशन इस नोटिस पीरिट को 30 से घटा कर 7 दिन करने जा रहा है, यह हमने आपको कहा था कि हमें ऐसा अंदेशा है, हमें डर लग रहा है, हमें सूचना मिल रही है, सूतर बता रहे हैं कि ऐसा होने जा रहा है। और आम आदमी पार्टी की भविश्य मानी, आम आदमी पार्टी का अंदेशा, आम आदमी पार्टी का शक यकीन में बदल गया। चौदा जन्वरी 2022 को, यह मैं सर्कुलर आपके सामने लाया हूँ, यह इलेक्शन कमिशन का सर्कुलर कम्प्रेस नोट है, जिसमें इलेक्शन कमिशन अप इंडिया ने 14 जन्वरी 2022 यानि की कल, यह सर्कुलर जारी करकर कहा है, कि हम एक पुलिटिकल पार्टी को रिजिस्टर करने के लिए जो 30 दिन की समय सीमा होती है, उसे कम करके 7 दिन कर रहे हैं, इन्होंने कारण दिया है कि महमारी है, कोविड है, तो पुलिटिकल पार्टी अपनी रिजिस्ट्रेशन फॉर्म दाखिल करने में, दिखते आ रही थी, अडचन आ रही थी, इसलिए हमने उनको ये रिहायत दिया है, उनको ये रिलीफ दिया है, और 30 दिन से घटा कर 7 दिन कर दिया है, पुलिटिकल पार्टी के रिजिस्ट्रेशन प्रोसेस का जो नोटिस पीरड होता है, हमने उस दिन भी कहा था कि ऐसा ल करने के लिए सारी कानूं को ताख पे रख रहा है, सारे रूल्स में संचोधन कर रहा है, एक स्पेशल ट्रीट्मेंट कुछ लोगों को दे रहा है, पंजाब दे मुख मंत्री चरणचीच सिंह चनी ने चोन कमिशन उपतर लिखके चोणा मुल्तवी करनि मांग कीतिया और इसकारण पंजाब दे चोणा मुल्तवी होनिया चाहे दिया ने, दास दिये कि पंजाब देविच 14 फरवरी नो इको गेट देविच वोटा पैंड गया पंजाब देविच 21 जनवरी नो नाम जद्गी शुरू होएगी इस तोरान नाम जद्गी दी आखरी में दी अठाई जनवरी दे पड़ताल 29 जनवरी नो होएगी पंजाब देवे 14 फरवरी नू वोटा पैंड गया ते 10 मार्च नू गिंती होएगी पंजाब विच करोना वाइरस एक वार फिर बेकाबू हुंदा जा रहा है करोना दे नवे केसा आते मौता दी गिंती फिर तो गद्नी शुरूर हो गई है मेडिकल बुलेटिन दे अनुसार पंजाब दे विच शुकरवानो 7649 केसा देनाल करोना वाइरस दी गिंती वाद के 6,99,760 हो चुकी है जदो की मरणवालें दी गिंती 16,700 कती हो गई है क्योंकि इकी हो लोको वाइरस इंफेक्शन देनाल दाम तोड़ गएने मुलेटिन दे विच दस्या गया है कि ताजा मामने दे विचोलुद्याना दे विच 1808, महाली दे विच 1215, जनंदर दे विच 690, पट्याला दे विच 664, आते बठिंडा दे विच 449 दर्ज कीते गईने तस्वीरा सामने आयाने शिर्यमसर साहिब तो जिते ड्रग केश्च अगाउज मानत मिलंतोबाद अकाली दा दे सीनियर लीडर बिक्रम जीत सिंग मजीठिया पहली वार अमरिसर पहुंचे जिते हजारा दी किंदी दे विच पहला ही पहुंचे उना दे समर्थका ने बिक्रम जीत सिंग मजीठिया दा स्वागत कीता ओथे ही टोल दी तालते पंगडे भी पाएगे इस तुरान मजीठिया ने कहा कि पार्टी जितो बोलेगी ओथो ही चोन लड़नगे पार्टी जेडा भी हुकम होना नू करेगी ओह मननगे उना कहा कि अदालत दे फैसले देनाल इंस नाफ दे जित होई है इस मौके समर्द काने वलों फुला दे हार पाके में जीठिया दा स्वागत कीता गया केस चे हो देते टिपनी कीती है कि ये बंदा अन्फिट फोर डीजीपी है क्योंकि आप दी जगा दी दुरवर्तों करता है ही मिस यूजिस इस ओफिशल पॉजिशन ओही गल समने आया यूपी एसी तो रिजेक्टेड एचली जेस बंदे ते इंदर परी चड़ा जी दी सूसाइड केस चे जिनाते खलाब कारवाई ओनी सी मगर होना ने कोटता साहरा लिया क्यूस्ट ने हो दे चे बहुत बड़े प्रावा आग दुटू साब दी बक्षिशा मजबूती देनी नहीं देनी तुही सारेया दी किर्पा चलो ठोको ताली जित्वो मर्जी खड़े जी साथे आप पार्टी दा फैसला जित्वो लड़ाओन के लड़ांगे पार्टी चोन कमिशन ने स्यासी रेलिया रोड शो ते लगाईया पबंदियान विखफ़े दे लई हो रवदा दिता है यानि कि हुन 22 जनवरी 2022 ताके सारिया पबंदिया लागू रहन गया हाला कि चोन कमिशन ने इंडोर ले स्यासी पार्टी आनू थोड़ी राहत जुरूर दिती है उन इंडोर वर्गया थावा ते कटो का 301 या कुल समरत था दे 50% लोका दे नाल बैट का अयोजित की तिया जा सकनिया हाला कि चोन कमिशन ने स्यासी पार्टी आनू हदाय दिती है कि कोबिट प्रोटोकोल दा इना सबावा दोरान सकती दे नाल पालना कराई जावे अते ना ही आदर्श चोन जाब दे दावी उलंगना होनी चाहिदी है नाली एवी केहा की आठ जन्वरी दोहजार बाई नू जो चोना समंदी व्यापक 16 सूतरी गाइडलाइन्स जारी की तिया गईयाने ओ भी पहला दी तरह ही लागू रहन गया एक बार फिर दास्तिय की सियासी पार्टियां ने वड़े जन तक प्रोग्रामा ते पबंदी लगा दिती गई है चोन कमिशन ने रह लिया रोड़ शो आदी ते पबंदी दी म्याद नू हो रगे बता दिता है हाला कि ये पबंदीया आजे तक एक अफ़ता होर लागू रहन गया me are you worried about your child future then here is a golden chance to join the senior secondary public school for black future of your child. best education is provided here with reasonable free structure, finest environment, well managed alaps of physics chemistry and biology, special quota classes for plus 1 and plus 2 students. Admission open from now. For nursery to 9th and plus 1 in commerce, arts and medical stream, join Doon Senior Secondary Public School, Karyatwala, District Bathinda. Contact on 94-179-40107 and 99-8847-2857. For your child's bright future and to enhance your child's knowledge, take them to Bhatia Model Senior Secondary School, CBSE Affiliated. Admissions are open from nursery to 12th with medical, arts and commerce stream with affordable fee. Available facilities are fully air-conditioned classrooms, well-educated and cooperative staff, healthy environment for your child's better upbringing, faculty of kindergarten, physics, chemistry and mathematics lab. Extracurricular activities like yoga classes, meditation sessions, athletic meet. Admission open, limited seats. Do hurry. For the further inquiry, contact on 01651220279 and 01651221279. Finding for a school to enroll in? Do you want to enhance your skills and abilities? Don't worry. Lala Kasturi Lal Sarvitkari Senior Secondary Vidya Mandir, Affiliated to CBSE, offers you complete facilities of computer lab, high-quality education, friendly environment with affordable fee structure and faculty of Shishubatika for kids. Admission open from now for LKG to 9 and plus 1 in all streams. What are you waiting for? Build your child's future at Lala Kasturi Lal Sarvitkari Senior Secondary Vidya Mandir, Maharaj Road Rampura Fool District Bathinda. Contact on 01651505076 and 505077.